और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, brijbhushan का पहलवानों के मुद्दे पर बोलने से इनकार। मामला कोर्ट के संज्ञान में, कुछ कहना अभी उचित नहीं है। मामले में 15 जून तक चार्जशीट दर्ज होगी। नाबालिग पहलवान के पिता ने कहा, सता रहा है डर। तो ये बड़ी खबर। फिलहाल brijbhushan ने इस मामले पर कुछ भी कहने से मना कर दिया है। brijbhushan ने कहा है कि अभी मामला कोर्ट में चल रहा है और 15 जून तक चार्जशीट दाखिल की जाएगी। सबकी निगाहें दिल्ली पुलिस पर टिकी हुई हैं कि दिल्ली पुलिस अब चार्जशीट में क्या रिपोर्ट पेश करेगी, कोर्ट में जब ये चार्जशीट पेश की जाएगी, क्योंकि लगातार इस पूरे मामले में पहलवानों ने कई महीनों तक आंदोलन किया। एक ही मांग थी कि brijbhushan की गिरफ्तारी होनी चाहिए, लेकिन बहरहाल अब ये पूरा मामला किस दिशा की तरफ जाएगा ये देखने वाली बात होगी। गृह मंत्री अमित शाह से भी मुलाकात हो चुकी है पहलवानों की, उसके बाद खेल मंत्री अनुराग ठाकुर से मुलाकात हुई है। इन सब के बीच brijbhushan शरण सिंह के कई बयान सामने आ रहे हैं, लेकिन बहरहाल brijbhushan शरण सिंह ने इस मामले पर कहा है कि अभी मैं इस मामले पर खामोश हूं क्योंकि यह मामला कोर्ट में है। 15 जून तक चार्जशीट दाखिल होगी। और आपको बता दें कि brijbhushan बनाम पहलवान केस में नया मोड़ आ गया है। International Refere की गवाही से नया मोड़ आया है। कुछ तो गलत हुआ था। महिला पहलवान असहज थी, brijbhushan महिला पहलवान के बगल में खड़े थे। पीड़ित पहलवानों के समर्थन में चार गवाह सामने आए, सूत्रों के हवाले से खबर है। brijbhushan छूकर बोल रहे थे, इधर आजा, यहां खड़ी हो। चलिए इस खबर पे और ज्यादा अपडेट के लिए सीधा रुक करते हैं मेरे सहयोगी प्रभाकर मिश्रा का। प्रभाकर, इस केस में एक के बाद एक नए मोड़ आ रहे हैं, नए गवाह सामने आ रहे हैं और कई बार जिन्होंने आरोप लगाए कह रहे हैं वो अपने बयान भी बदल रहे हैं। ये बयान जो International Refere का सामने आया है जिसमें काफी काफी महत्वपूर्ण बातें कही गई हैं जो brijbhushan की मुश्किलें बढ़ा सकती हैं।
अब इसका मतलब तो यही निकलता है, लेकिन रवि, जिस तरह से बयान दर्ज हुआ, पहले बयान दर्ज हुआ, पॉक्सो एक्ट के तहत नाबालिग लड़की ने बयान दर्ज कराया और उसके बाद वो लड़की खुद जाती है मजिस्ट्रेट के सामने 164 के तहत दोबारा बयान दर्ज करती है और बयान से, और जो अब उस लड़की के पिता ने इस बात को स्वीकार किया है कि बयान में बदलाव कर लिया गया, तो बयान में बदलाव कर लिया गया और उसमें यह बात कही गई कि दरअसल वो आ, बदला लेने की भावना से एफआईआर दर्ज किया गया था, बदला लेने की भावना से sexual harassment का बयान दिया गया था। अब इसके बाद ये बाकी सारी जो चीजें होती हैं वो गौण हो जाती है।
जो International Refere ने जो बातें कही हैं, वो बातें एफआईआर में उस लड़की के तरफ से दर्ज कराई गई थी कि उस इवेंट में जहां फोटोग्राफी हो रही थी वहां पर एक्यूज ने, आरोपी ने उस लड़की को बुरी तरह से बुरी छुआ था और उसी बात को इस रेफरी ने बात कही है। और मेरी जानकारी में जो 115 के आसपास जो गवाह है उसमें से चार लोगों ने ये बातें कही, जो आप सूत्रों के हिसाब से बता रहे हैं वो बात सही भी है कि चार लोगों ने उनके पक्ष में दिया है। लेकिन पक्ष की गवाही तो तब होती है या उसके मायने रह जाते हैं जब पीड़ित अपने बयान पे कायम हो, कायम रहे। और मैं थोड़ा सा कानून के इतर जाके एक बात और कहने की कोशिश करता हूं रवि, कि एक शब्द होता है सत्याग्रह, जहां पर जब तक किसी व्यक्ति, कोई पीड़ित, कोई ऐसा व्यक्ति जिसके साथ अन्याय हुआ है उसका आग्रह सत्य के प्रति नहीं हो, वो सत्य के लिए लड़ाई को लड़ने के लिए तैयार नहीं हो, तो फिर उसे न्याय मिलने की गुंजाइश नहीं रहेगी। अब बात आती है कि लड़की के पिता ने एक बयान दिया, पहले के बयान को झुठलाया गया कि उन्होंने झूठ बोला, लड़की बालिग थी, उसे नाबालिग कहा गया, पहले का बयान गलत दर्ज कराया गया था। लेकिन जब वही व्यक्ति ये बयान देता है कि दरअसल इसने झूठ बोला था, गलत आरोप लगाया था, उस बयान को सही मान लिया गया। कोई ये समझने की कोशिश नहीं कर रहा है कि किन परिस्थितियों में पहला बयान दिया गया था और बदलाव हुआ तो किन परिस्थितियों में किया गया। अब वो व्यक्ति ये बात कह रहा है कि हमने दबाव में आकर, बदले की भावना में आकर के उस तरह का बयान दिया था कि sexual harassment हुआ था, दरअसल ऐसा हुआ नहीं था, उस लड़की के साथ भेदभाव हुआ था, इसलिए उन्होंने गुस्से में आकर ऐसा बयान दे दिया। तो ये बात सब लोग सही मान रहे हैं, उस बयान को सब लोग झूठा मान रहे हैं, उसे झुटलाने की कोशिश करें जिसमें कहा गया, उस लड़की ने कहा कि उसके साथ गलत हुआ, तो ये भी एक विडंबना है, इसे भी समझने की जरूरत है। और महत्वपूर्ण ये भी है कि हम जब क्रिमिनल केसेस को रिपोर्ट करते हैं, अदालतों में मामलों को रिपोर्ट करते हैं, तो वहां पर जब एंटिसिपेटरी बेल के लिए कोई एप्लीकेशन आता है रवि, तो उसमें यही बात कही जाती है, उसका विरोध जब किया जाता है यही बात की जाती है कि इस व्यक्ति को एंटिसिपेटरी बेल नहीं दिया जाना चाहिए। क्यों नहीं दिया जाना चाहिए? उसमें बातें कही जाती हैं कि ये रसूखदार है, ये केस को प्रभावित कर सकता है, ये पीड़ित को डरा धमका सकता है, सबूतों के साथ छेड़छाड़ कर सकता है, और इसी आधार पर अदालतें एंटिसिपेटरी बेल को मना कर देती हैं। इसी आधार पर अभी भी हाई प्रोफाइल केसेस के हाई प्रोफाइल लोग अदालतों में बंद हैं, साल साल भर से बंद हैं। नाम ले लीजिए, सत्येंद्र जैन से लेकर के मनीष सिसोदिया में, सब में कोर्ट में यही बातें कही जाती हैं जांच एजेंसियों के द्वारा कि अगर इन्हें छोड़ दिया गया तो ये केस को प्रभावित कर देंगे, पीड़ित को प्रभावित कर देंगे, सबूतों को प्रभावित कर देंगे, सबूतों से छेड़छाड़ कर लेंगे। तो मतलब ये कि इस खेल में, इस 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 पूरे घटनाक्रम में इतनी परतें हैं, उसे समझने की जरूरत है। दो बार की मीटिंग हुई, आपने उस देखा, गृह मंत्री से मुलाकात होती है, उसके बाद खेल मंत्री से मुलाकात ही होती है और उसके बाद सारी चीजें होती हैं। तो रवि, कुछ चीजें होती हैं जिसको कहते हैं कि रिटर्न ऑन द वॉल, दीवार पे लिखी हुई है, हम इतना नहीं कहेंगे, बस हम इतना जानते हैं कि बाकी सबूतों और बाकी गवाहों के
तो प्रभाकर प्रभाकर ये माने माने कि अब जो दिल्ली पुलिस चार्जशीट दिल्ली पुलिस तो चार्जशीट दाखिल करेगी प्रभाकर, उस पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं, क्योंकि आरोप तो लगा दिए गए थे, अगला काम दिल्ली पुलिस का था इस पूरे मामले में, क्योंकि आरोप किसी एक नाबालिग बच्ची ने नहीं लगाए, कुछ और पहलवान भी हैं जिन्होंने ये आरोप लगाए हैं। सिर्फ एक बच्ची का बयान बदला है, लेकिन बाकी और तो हैं वो तो अपने बयान पे डटे हुए हैं। इस मामले में चार्जशीट अब कितनी अहम होगी प्रभाकर?
देखिए, जैसा कहा गया, जैसा समझौता हुआ, जैसा बताया जा रहा है कि 15 जून के पहले पहले चार्जशीट फाइल हो जाएगी। अब उस चार्जशीट को समझने की कोशिश करिए कि पूरा हाय तोबा जो मचा हुआ है उस बात को लेकर मचा हुआ है कि पॉक्सो के तहत जो मामला था वो लड़की बालिग थी या नाबालिग थी, और पॉक्सो के, चूंकि पॉक्सो का के खिलाफ जो, पॉक्सो के तहत जो मुकदमा दर्ज हुआ था वही मुकदमा है जो परेशान कर रहा है। और मैं कल एक फिल्म देख रहा था, बंदा फिल्म है, एक बंदा काफी है मनोज बाजपेयी की, उसमें भी जो विलेन है वो बार बार इसी बात पर जोर दे रहा है कि किस तरह से पॉक्सो किस तरह से ड्रॉप कर दिया जाए। तो यहां पर पॉक्सो ड्रॉप होने की पर्याप्त संभावना, इसलिए कि बयान बदल दिया गया, बयान बदल लिया है पीड़िता ने, तो उसके बाद इस चार्जशीट के बहुत मायने नहीं रह जाएंगे। बेलेबल मामलों में ट्रायल चलेगा, बेलेबल मामले हैं, बाकी के मामले जमानत मिल जाएगी। और उसके बाद जैसे बाकी के और मामले हैं, बाकी के और एफआईआर है, बाकी के और चार्जशीट है, बाकी के और ट्रायल चल रहे हैं, वैसे और चलते रहेंगे। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि कोई इस बात पर चर्चा करने को तैयार नहीं है रवि कि किन परिस्थितियों में पहला बयान दिया गया था और किन परिस्थितियों में दूसरा बयान दिया गया है। क्या इस मामले की कोई जांच करेगा? क्या इस मामले के पीछे का सच सामने आएगा? इसलिए कि यह मामला कोई सामान्य मामला नहीं है। अगर किसी लड़की ने अपना बयान वापस लिया है तो केवल ये उस वही लड़की किसी एक इकलौते पिता की बेटी नहीं है, पूरे देश की बेटी है। किन परिस्थितियों में उसने बयान वापस लिया? उस लड़की के पिता ने मेरे से कल बात करते हुए यह कहा कि मैं बहुत डरा हुआ, मेरा परिवार बहुत डरा हुआ है, मैं किसी लालच में यह बयान वापस नहीं लिया हूं, भय है मुझे। इसके पीछे की दर्द को, इस पीछे की पीड़ा को समझने की जरूरत है। जब पहला बयान दर्ज हुआ था उस समय भी पीड़ा थी, जब दूसरा दर्द बयान दर्ज हुआ है उस समय भी पीड़ा है। इस बात को समझने के लिए उस तरह का संवेदनशीलता दिखानी पड़ेगी। और मुझे लगता है कि ये सब कुछ उस ट्रायल कोर्ट के जज पर निर्भर करेगा। जब उस जज के सामने बातें जाएंगी और उस जज के सामने संज्ञान में मामला आएगा कि पहले के बयान में क्या कहा, कहा गया था, दूसरे बयान में कहा, क्या कहा गया, वो हो सकता है कि इस बात को कहे कि उन परिस्थितियों को आप सामने लाइए। लेकिन जो अभी की व्यवस्था है, जितना कानून मैं जानता हूं उसके हिसाब से इसमें बहुत गुंजाइश नहीं है। लेकिन फिर भी ये सब कुछ उस जज पर निर्भर करता है कि उस केस को किस दिशा में आगे लेकर जाता है। गुंजाइश अभी भी बाकी है रवि।
ठीक है, ठीक है, निगाहें सुनवाई पे टिकी होंगी, चार्जशीट पे टिकी होंगी कि अब आगे फैसला क्या जाएगा। एक आंदोलन हुई है, लंबी लड़ाई हुई है, इस लड़ाई का अंजाम क्या होगा?
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.